Hello friends, programming language MCQ की सीरीज में आज हम लोग नया क्वेश्चन करने वाले हैं। ये भी एरे से रिलेटेड होगा, लेकिन यहाँ पे भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। यहाँ पे इसने क्या किया हुआ है, एक एरे डिक्लेयर किया हुआ है और यहाँ पे इसने कर दिया है array five zero one two three four. यहाँ पे इसने लूप चलाया हुआ है, लेकिन लूप में इसने क्या किया हुआ है, रिवर्स में लूप चलाया हुआ है। तो आई का वैल्यू इसने फोर ले लिया है, i greater than zero, i minus minus, और यहाँ पे इसने प्रिंट करवा दिया है एरे आई, जो बेसिकली क्या करेगा, आई वाले वैल्यू के अनुसार वैल्यू को प्रिंट करता रहेगा। और ये इसने यहाँ पे ऑप्शंस दे दिए। तो देखिए, यदि आपको एरे का कॉन्सेप्ट पता नहीं है तो आप क्या करोगे, यहाँ पे देखोगे कि अच्छा इसने एक एरे डिक्लेयर किया हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है एरे फाइव, यहाँ पे हमारे पास वैल्यू है zero one two three four. जब यहाँ पे ये लूप चलेगा तो आई का इनिशियल वैल्यू फोर, मतलब यहाँ पे हमारे पास क्या है, एक दो तीन चार, तो इसका पहला वैल्यू जो होगा वो थ्री होगा। यहाँ पे चूंकि इसने क्या हुआ है, i greater than zero, i minus minus, और यहाँ पे इसने प्रिंट करवाया है। तो जब एरे फोर होगा तो आप क्या प्रिंट करवाओगे, पहले थ्री, उसके बाद टू, उसके बाद वन, उसके बाद जीरो। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा थ्री टू वन जीरो। लेकिन यदि आपको इंडेक्सिंग के बारे में पता होगा तो वहां भी आप देखोगे कि चूंकि इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होता है तो इसका मतलब आई का वैल्यू फोर, इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होता है तो ये zero one two three four, मतलब इनिशियल वैल्यू जो होगा फोर होगा, फिर थ्री होगा, फिर टू होगा, फिर वन होगा। तो यहां पे आप बी पे टिक करोगे। लेकिन यदि आप यहां पे केयर नहीं करोगे कि यहां पे आई ग्रेटर देन जीरो लिया हुआ है तो आप क्या करोगे, फोर थ्री टू वन zero पे क्लिक करोगे। क्यों? क्योंकि यहां पे आपने जीरो का केयर नहीं किया, यहां पे आपने सोचा कि फोर से जीरो तक लूप चलेगा। लेकिन एक और यहां पे कंडीशन है, यदि आपको एरे का कॉन्सेप्ट पता है तो एरे में बोलता है कि जब भी आप एक एरे को डिक्लेयर करते हो और डिक्लेरेशन के टाइम पे आप वैल्यू इनिशियलाइज नहीं करते तो उस केस में आपको यहाँ पे एरे का साइज देना जरूरी होता है। यदि आप एरे का साइज नहीं दोगे तो ये कंपाइलेशन एरर देगा। तो उस केस में आप क्या करोगे, यहाँ पे none of the above click करोगे। या फिर आपको यह भी पता है कि जब यहाँ पे हम एरे बनाते हैं और एरे बनाने के बाद जब यहाँ पे हम एरे के साथ यहाँ पे वैल्यू लेते हैं तो एक्चुअल में ये वैल्यू को प्रेजेंट करता है, मतलब एरे फाइव कोई वैल्यू होगा जो फिफ्थ पोजीशन पे होगा, तो फिफ्थ पोजीशन में आपका फाइव वैल्यू कैसे रह सकता है।
तो इसलिए हमारा यहाँ पे डी आंसर हो जाएगा। हो सकता है यहाँ पे डी पे आपको सिंटेक्स एरर का भी ऑप्शन मिले, या फिर बोल दे कंपाइलेशन एरर, तो वो भी चल जाएगा। इसको चेक कर लेते हैं, ये हमें एरर ही देगा। इसको कॉपी किया, न्यू फाइल क्रिएट कर लेते हैं, empty file, control V control S, ये होगा MCQ ten dot C, enter. इसको कंपाइल एंड रन करते हैं तो देख सकते हो यहाँ पे इसने एरर दिया है। तो इसलिए ये चीजें आप ध्यान में रखिएगा। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको जरूर अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी होगी तो चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि जैसे मैं एक नया वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you, happy learning.